नमस्कार इस्टूटेंट। इस्टूटेंट इस्टूटेंट इक्सिसाइज 1.3 का question number 2 है और यहां कह रहा है कि जाजिये कि निमलेकित कत्रं सकते हैं अजवा असकते हैं यह बास जो है असत्य है क्योंकि जो समुच्य है वो एबी है एबी के अवयव जो एबी का एलिमेंट है एबी वो दूसरे समुच्य बी सी ए में है मतलब ए और बी इसमें मुझे मिल रहा है ए और बी अगर नहीं मिलता तो यह सत्य होता मिलने के बाद भी कहरा है कि यह ऐसा नहीं है सबसेट नहीं है यह तो यहाँ पर यह क्या जाएगा और सत्य जाएगा अग्रेजी वर्ण माला का एक स्वर है यह होता है A, E, I, O, U है ना तो A, E जो है A, E, I, O, U वर्ण माला का एक स्वर है A, E यहाँ पर है A, E यहाँ पर भी होगा A, E, I, O, U अगर उश्रफर में लिखें तो यह बाद सकते हैं A, E is equal to X, Z, X अंगरेजी वर्ण माला का एक स्वर है इसी तरह से 1, 2, 3, subset 1, 3, 5 1, 2, 3, subset 1, 3, 5 देखें यहाँ पर यह असत्य हो जाएगा Reason क्या है जो समुच्छ है 1, 2, 3 और 1, 3, 5 में अवयोद दो समुच्छ 1, 3, 5 में नहीं है इसमें तो 1, 2, 3 है लेकिन इसमें 1, 2, 3 नहीं है यह तब होता है यह condition तब आती है जैसे यहाँ पर 1, 2, 3 हो यहाँ पर भी 1, 2, 3 हो 4, 5, भले बाद में हो कुछ भी हो लेकिन 1, 2, जो element पहले वाले में हैं वो element दूसरे वाले में होना चाहिए तो इसलिए असथ हो जाएगा A subset A, B, C A subset A, B, C A belongs to यह belong का sign होता है A belongs to A, B, C A जो है A, B, C से belong कर रहा है इसलिए A जो subset है वो A, B, C है इसलिए जो कथन होगा वो सत्य होगा A, subset A, B, C यहाँ पर है अगला question आपका है कि A, subset A, B, C question number 5 पर जहाँ ध्यान दे कहीं गलत हो रुखा है मुझसे पहले मैं 5 questions का 5th A, subset A, B, C ही दे इतना ही दिया question में बारे A, subset A, B, C तो यहाँ पर जो A है वो समुच्ची है अवयाओ नहीं है A is belong to A, B, C इसलिए कतन क्या हो जाएगा असत्य हो जाएगा यहाँ पर आगा यह ना रोश्टर फॉर्म में जिसका अगर यह होता यहाँ पर यह अगर इस पॉर्म में होता यहाँ पर यह करली ब्रैकेट लगा होता करली ब्रैकेट ना होने के कारण यह सत्य हो गया अगर यह करली ब्रैकेट होता तो इसका एक एलिमेट यहाँ तो है ना तो यह सत्य हो जाता लेकिन यहाँ पे करली ब्रैकेट नहीं है इसलिए यह सेट नहीं माना जाएगा यह समुच्य नहीं माना जाएगा यह समुच्य नहीं है समुच्य के अवेव तो जरूर हो सकते हैं लेकि यह समुच्य नहीं है जिक से कम एक प्राकृत संख्या है सबसेट एकस एक प्राकृत संख्या है जो संख्या 36 को विवाजित करती है तो आपका आंसर बजाएगा कि सम प्राकृत संख्या 2, 4, संख्या 6 से कम है बई सम संख्या क्या है? 2, 4, 6 6 से कम कौन होगा? 2 और 4 होगा 36 को विवाजित करती है आप 36 को 2 से भी काड़ सकते हो और 36 को 4 से भी काड़ सकते हो इससे जो कतन होगा हो कैसा होगा सकते होगा मिदे प्रेशन आपको समझ में आया होगा मन लगा के पढ़ाई कीजिए हाँ अपने दोस्त को अधिक सदिक शेयर कीजिए कमेंट बॉक्स में थैंक्यू नाइस सर इससे नहीं काम चलेगा आप यह लिखें कि आपको क्या समझ में आया और क्या समझ में नहीं आया ताकि हमार नेक्स वीडियो बनाएंगे उस नेक्स्ट वीडियो में भी आपको समझाने का प्रयाज करेंगे लगा के पढ़ाई कीजिए सेर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक्स वाच